वेल्कम बैक आफ्टर तर ब्रेक नाजरीन हमारे साथ है सेयद जक्या जिन्होंने हमारा लेवल वान मुकम्मल कर लिया है सिर्फ एक लाइफ लाइन के इस्तिमाल के साथ अब हम शुरू करेंगे उनके साथ लेवल टू जक्या आप रेडी है येस कॉंफिडेंट येस एक ला चलिए तो लेवल टू का पहला क्वेशन आपके लिए आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर इन में से किस वाजब नमाज में गुसल या वजू की जरूरत नहीं है A. नमाज आयाद B. नमाज शब C. नमाज मयत या फिर D. नमाज जाफर तयार कौन सी नमाज है जिसमें गुसल या वजू की जरूरत नहीं है A. नमाज에 आयाद हो सकती है या नमाजे जाफर तयार आपने पढ़िये कभी नमाज आयाद? नहीं? कब पढ़िये जाती है ये नमाज आयाद? नहीं पता नहीं पता और नमाजे जाफरे तयार ये पढ़िए कभी ये भी नहीं पढ़िए तो क्या करना जाएंगे दी नमाजे जाफरे तयार दी नमाजे जाफरे तयार में गुसले आवजू की जरूरत नहीं है आपके हिसाब से महफूस कर लो कि वैंगे स्ट्राइब और के नमाजाय जाफरिय तयार होगी कि कि नमाजय मैं ऐसा लगता है कि होना जबहिए को लगता है कि होना ची तरह कि आपके पशोपी दो है ना you have to be sure ना yes because the answer का right होना बहुत जरूरी है यह राइट होगा तभी आप आगे बढ़ पाएंगे अगर यह रॉंग हो जाएगा तो फिर शो एंड है ना आप सोच समझ के अच्छे से जवाब दीजाएं अगर नहीं समझ में आता है आप अपनी लाइफ रेंड भी उसकर सकती है ना 50-50 तो इस्तेमाल हो गई तो अभी आपके अस फ्लिप बागी है और डबल फ्रीज बागी है क्या करना चाहेंगे आप ऐसी नमाज है एक जिसमें वजू भी नहीं करना पड़ता है ना गुसल अब ऐसी वो नमाज पड़ सकते हैं इसमें से कौनसी ऐसी नमाज है जिसमें गुसल या वजू जरूरी नहीं है आपने कहा डी नमाज जाफर तयार अब आप कह रही है अब आपको लग रहा है कि ए है तो महफूस कर लो इसे? क्या सोचके आपने का कि नहीं नमाजे आयत है यह नहीं हो सकता है? BNC तो है नहीं क्यो BNC नहीं है? नमाजे शब्ट तो चलो ठीक है नमाजे शब्ट के बारे में अपने सुना होगा मझलेसों में I think पर नमाज है मयत क्यों नहीं नमाज मेत नको पटा है लिम से नमाज मेड पढ़ा के लिए यह कंवी अधियों कभी गई है कबरिसान में कोई गुजरता है तो लाइक जाते है कबरसान में दफन करने के लिए तो आप कभी गई हैं महाँ पर नमाज मयद होते हुए देखा है तो कैसे बढ़ते हैं वह लो कहां पर पढ़ते हैं नमाज मायद को मायद के पीछे तो महाँ पर कैसा हो याने मायद जब पूरी रेडी हो जाती है उसको बस दफनाने के लिए लेकर जाने वाले रहते हैं तब ही वो मायद होती है सब लोग नमाज पढ़ते हैं पीछे तो आपने देखा है कि उसमें सब लोग गुसल ऐा वजू करकर आते हैं अपने कभी नोटिस किया यीओ चीज नोटिस किया आपने कभी आजा इसा नहीं किया अपने कभी आजा जाए नाउ है प्याज़ा नहीं किया है चलिए ठीक है अगली बार इंशालला आप नोटिस करिएगा उके इसके अलावा नमाज आयद और नमाज शब और नमाज जाफर तयार इसके बारे में भी आपको नोटिस करना पड़ेगा है ना ठीक है वो सब तो लेटर ओन बट एड प्रेस देंट आपको मुझे जवाब देना है जख्या अगर आप कंफ्यूज है तो आप अपनी लाइफलाइन का इस्तिमाल कर सकती है ओके गलत जवाब होने से बहतर है कि आप अपनी लाइफलाइन का इस्तिमाल कर ले क्या करना चाहेंगी आप लाइफलाइन को आगी के सवालों के अगर फिर भी आप एक जवाब देती तो वो क्या होता नमाजे आयात चलिए कंप्यूटर ऑप्शिन ए नमाजे आयात को महफूस करिये और हमें बताईए ये सही जवाब है या नहीं जख्या नमाजे आयात इसका बिल्कुल गला जवाब है नमाजे आयात के लिए वजू और गुश्ल दोनों की ज़रूरत पड़ती है इसका सही जवाब है C नमाजे मयत नमाजे मयत में गुश्ले या वजू नहीं भी होगा तो चलता है ठीक है ठीक है फ्लिप्ट क्वेश्चन आपके लिए आपकी कंप्यूटर स्क्रीम कर इस क्वे मजुदे जमकरान, C मजुदे हरम, D मजुदे नबवी, A मजुदे कूबा, मजुदे कूबा, महफूज कर लो, Yes, Computer option A मजुदे कूबा को महफूज करिये और हमें बताईए यह सही जवाब है नहीं, आपने बहुत खुशी खुशी excited हो के answer दिया, कैसे क्यों? मुझा पता थ पता था, आप पढ़कर आई थी इस बारे में, देखिया आई थी इमेज के, ओके चलो, अच्छा है, तो आपके confidence के जिससे मैं आपको बताती हूँ कि यह answer आपका बिल्कुल सही है, ओके, यह मजुदे कूबा का ही image है, ठीक है, अब हम बढ़ते हैं, 6th question की तरफ, शबे हिजरत का वाक्या किस जगा रूनुमा हुआ, A. मक्का, B. मदीना, C. इराक या फिर D. इरान, B. मदीना, मदीना, मैं फूस कर लूँ, येस, शौर, येस, बिल्कुल भी सोचना नहीं है आपको, confident है आप, येस, शबे हिजरत आपके साब से मदीना में हुई थी, शबे हिजरत का जो वाक्या था, A. मक्का, A. मक्का, येस, महफूस कर लूँ, येस, computer option A. मक्का को महफूस करिए और हमें बताइए ये सही जवाब है या नहीं, अगर आप इसका जवाब B. मदीना देती, तो वो गलत ही होता, क्योंकि option A इसका सही जवाब है, ओके, शबे हिजरत जो थी, वो मक्का से मदीना हुई थी, इसके लिए शबे हिजरत का वाक्या मक्का में रोनुमा हुआ, ठीक है? अब हम बढ़ते हैं 7th question की तरफ, यह question एक audio question है, ओके, आपको एक audio सुनाई जाएगी, आपको वो audio ध्यान से सुनना है, और उसके बाद हमें बताना है कि वो किस सुरह की आयत है, ठीक है? लेडी है आप? येस. Computer, प्लीज प्लेज प्लेदा ओडियो. अपिछ येस, आपके चार आप्शिन्स है, ए सुरह हम्द, पी सुरह फलक, सी सुरह असर, या फिर दी सुरह कॉसर? कॉम्प्यूटर ऑप्शन सी सुराय असर को मैफूस करिए और हमें बताइए यह सथ जवाब है नहीं ऑप्शन सी सुराय असर इसका बिलकुल सथ जवाब है इस सुराय असर की आयत थे तो चलिए बढ़ते हैं 9th question की तरफ किस नभी का बेटा अपने वालिद की बात ना मानने की बिना पर पानी में गर्क हो गया A. जनाब याया अलेहिसलाम B. जनाब नू अलेहिसलाम C. जनाब इसा अलेहिसलाम या फिर D. हज़त मुहमद सुललाव अलेहिसलाम B. जनाब नू अलेहिसलाम B. जनाबिनु अलेशलाम Yes Confident Yes महफूस कर लू Yes Computer option B. जनाबिनु अलेशलाम को महफूस करिये और हमें बताइए ये सही जवाब है या नहीं जक्या ये बिलकुल सही जवाब है जनाबिनु अलेशलाम का बेटा था जो अपनी वालिद की बात नहीं मानने के बिना पर पानी में गर्क हो गया था ओके चलिए बढ़ते हैं इस लेवल के आखरी सवाल की तरफ महराज में रसूल अल्लाव अलेवालेवसलम किस सवारी पे सवार होकर गए थे A. उट याने कैमिल B. घोडा C. बुराख या फिर D. इन में से कोई नहीं C. बुराख Confident? Yes. महफूस कर लो Yes. सुनाए आपने मजलिसों में Yes. ओके चलिए, Computer Option C. बुराख को महफूस करिए और हमें बताइए ये सही जवाब है नहीं Option C. बुराख इसका बिलकुल सही जवाब है Okay? इसी के साथ हस्ते हस्ते आपने बड़े ही Confidence के साथ हमारे दोनों लेविल को Complete कर लिया है Okay? अब लेविल 3 स्टार होने वाला है तैयार हो आप इसके लिए Yes. नौविस? No. नौट नौविस? चलिए, बहुत अच्छा तो अब लेविल 3 पर जाने से पहले हम लेंगे फिर से एक छोटा सा Break ठीक है? Okay नाजीन अब हम लेंगे एक छोटा सा Break Break के बाद हम सफर कंटिन्यू करेंगे सहीज जख्या के साथ